नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। एक कहानी है, कहानी कुछ यूं है कि एक क्लासरूम में एक विद्यार्थी हमेशा निराश और उदास रहता था और वह किसी से बात भी नहीं करता था। उसके प्रोफेसर उसे लगातार देख रहे थे। फिर उसके बाद उसके एक प्रोफेसर ने उससे पूछा बुला के कि आखिर क्या बात है, तुम इतने उदास क्यों रहते हो, अकेले में क्यों रहते हो, किसी से बात भी नहीं करते हो, क्या इसकी वजह है? तो उसने कहा कि सर, कुछ ऐसी जीवन की घटनाएं हैं, कुछ ऐसी यादें हैं जो मुझे अच्छा महसूस नहीं कराती, इसकी वजह से वो चीज़ें मुझे याद आती रहती हैं और मैं उदास रहता हूँ, परेशान रहता हूँ। तो उन्होंने बोला, एक काम करो, कल तुम मेरे घर आओ, एक बार इस पर हम बात करते हैं। अगले दिन वो विद्यार्थी गया अपने उन सर के घर पे। जब वो वहां गया तो सर ने पूछा कि शिकंजी पियोगे? काम करते हैं, शिकंजी पीते हैं, अभी मौसम भी वैसा है। तो उसके बाद वो शिकंजी बनाने चले गए और शिकंजी बनाकर जब वो आए तो उन्होंने शिकंजी बनाने के पहले किया क्या था कि शिकंजी में नमक जो है, नमक की मात्रा ज़्यादा कर दी थी। तो जैसे ही उसने शिकंजी पी तो उसे ज़्यादा नमक का एहसास हुआ, तो उसने बड़े ही खराब एक्सप्रेशन के साथ कि अरे इसमें नमक बहुत ज़्यादा है, मतलब कि मन खराब हो गया हो जैसे स्वाद लेने के बाद, ऐसा कहते हुए रख दिया। तो प्रोफेसर ने कहा कि अच्छा, नमक खराब हो गया है, तब तो स्वाद आ नहीं रहा होगा, एक काम करता हूँ, अब इसे फेंक देता हूँ, दोबारा दूसरा बना ले। तो उसने कहा कि सर, इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं, अगर हम इसमें चीनी भी मिला लें तो नमक तो हटा नहीं सकते हैं, लेकिन चीनी अगर हम मिला लेंगे तो स्वाद बदल जाएगा और पीने लायक हो जाएगा। तो प्रोफेसर ने कहा कि मैं यही बात तो तुमसे सुनना चाहता था कि तुम एक बार इसे अपनी ज़िंदगी से रिलेट करके देखो कि जिस तरह से शिकंजी में नमक ज़्यादा है, वैसे ही तुम्हारी ज़िंदगी में कुछ बुरे अनुभव ऐसे हैं, कुछ ऐसी बुरी यादें हैं जिनकी वजह से तुम उदास रहते हो। उसे तुम अपनी ज़िंदगी से हटा नहीं सकते हो, निकाल नहीं सकते, लेकिन ये ज़रूर कर सकते हो कि मीठी यादें उसमें तैयार कर सकते हो और ऐड कर सकते हो अपनी ज़िंदगी में, तो फिर वह ज़िंदगी जीने लायक हो। तो ये बात बिल्कुल सही बैठी, यह बात उसे समझ में आ गई। और यह बात मैं आपसे परीक्षा के पहले इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि जो भी बातें होती हैं आपके जीवन में वो आपको याद रहती हैं, अच्छा महसूस कराती हैं, बुरा महसूस कराती हैं, और जब बुरा महसूस करा रही होती तो लगता है कि अच्छा तो कुछ है ही नहीं। तो कुछ लोग तनाव में भी होंगे, परीक्षा के पहले शायद तैयारी पूरी ना हुई हो, कुछ लोगों को लग रहा होगा कि अब आगे कैसे मैनेज होगा। तो आगे की चिंता ना करें, आगे आने वाले समय में बहुत सारी संभावनाएं जीवन में रहती हैं। आप अभी पर फोकस करें, वर्तमान पर रहें, वो सब छोड़ दें। जैसे ज़िंदगी में नमक है तो फिर चीनी भी आ जाएगी।
फिलहाल के लिए अब ज़रूरी ये हो जाता है कि जो परीक्षा आपकी है तेरह दिसंबर को बीपीएससी की, जो कि एकदम पास में आ गई, उसमें कुछ लास्ट मिनट टिप्स पर चर्चा कर ली जाए और जो स्ट्रेस हो रहा है उस पर थोड़ी सी जिक्र कर लिया जाए या यह चर्चा कर ली जाए कि आखिर यह स्ट्रेस क्या है, इसे कैसे पहचानें, इससे कैसे बचें और अपनी परफॉर्मेंस पे इसका असर ना आने दें। तो चूंकि परीक्षा नज़दीक है तो इसी बात में सबसे पहले ये समझिए कि आखिर ये जो तनाव है वह है क्या और उसके पीछे के कारण क्या। देखिए, तनाव का सीधा मतलब क्या होता है? तनाव का सीधा मतलब ये हुआ कि जब कोई चीज आपके नियंत्रण में आपको नहीं लगती, आपको लगता है कि ये मेरे नियंत्रण से बाहर है, तो वह तनाव की स्थिति पैदा करेगा। फिर आप कहेंगे तनाव हो। यानी कि जब दिमाग में यह सिग्नल तंत्रिका तंत्र को पहुंचता है कि कोई खतरा है, खतरा क्या है जो आपके नियंत्रण में नहीं है वो आपके लिए खतरा है, तो तनाव की स्थिति पैदा होती है। और कुछ लोग इसे एग्जाम फीवर कहते हैं, जो इस एग्जाम की वजह से तनाव होता है, एग्जाम फीवर वाली हालत हो जाती है, मन थोड़ा सा खराब रहता है, बेचैन सा रहता है। तो ये सबके साथ होता है। जो बड़े-बड़े टॉपर्स हैं, चाहे स्कूल के हों, कॉलेज के हों, चाहे किसी भी एग्जाम, तनाव कहीं ना कहीं किसी ना किसी मात्रा में सबके साथ, बस उसे मैनेज किया जाता है। तो उसे पहचाने कि आपके साथ जो भी तनाव की स्थिति है वो या तो ये इस वजह से हो सकती है कि आपको लग रहा है कि तैयारी में कमी है। तो देखिए, जो सिलेबस है, जैसे करंट अफेयर को ले लें या किसी भी विषय को ले लें, तो अथाह समुंदर की तरह है। सारे सवाल आज तक किसी ने कभी सही नहीं किए, बहुत कुछ पढ़ने के बाद भी, कई सालों तक पढ़ने के बाद भी। यानी कि सिलेबस जितना है उसमें जितना कुछ पढ़ने को है वो कभी पूरा नहीं पढ़ा जा सकता है। तो तैयारी में कमी हमेशा महसूस होगी और सबको हो रही है, तो इस बात का डर दिमाग से निकाल दें। दूसरों से तुलना, दूसरों से तुलना ना करें। देखिए, हर किसी का अपना एक तरीका होता है। कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जो बहुत ही कम समय में जो पढ़ते हैं उन्हें बहुत कुछ याद हो जाता है, कुछ लोगों को मेहनत ज्यादा करनी। तो बस आप ये समझ जाएं कि आप ज्यादा मेहनत करने वालों में से हैं या कम समय में भी आपका काम हो जाता है। अगर मेहनत ज्यादा करनी है तो डरने की क्या बात है, बस मेहनत ज्यादा कर लेनी है। लेकिन दूसरों से तुलना करके आप, आप डरे नहीं, क्योंकि वो समय नहीं। हो सकता है अगर आप डर रहे होंगे तो आपका नंबर और कम ही हो। और दूसरी बात यह है कि हो सकता है किसी विषय में अगर किसी ने आपसे कहा कि आपकी उसकी बड़ी अच्छी पकड़ है, तो हो सकता है किसी और विषय पर आपकी अच्छी पकड़ हो, बस आपको भी एहसास नहीं है। क्योंकि आप देखें तो भी हो सकता है बहुत के मन में ये भी ख्याल आ रहा होगा मुझे तो कुछ याद ही नहीं है। जब आप प्रश्न देखेंगे और आप विकल्प देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि हाँ मुझे याद है। इसीलिए कहा जाता है कि परीक्षा के अंतिम दिनों में मॉक टेस्ट ज्यादा से ज्यादा लगाने चाहिए। जो विद्यार्थी टेस्ट लगाते हैं उनको याद आता है कि हाँ ये तो मैंने पढ़ा था और मुझे याद भी है, क्योंकि इसके उत्तर मुझे आ रहा है विकल्प देख। इसीलिए मॉक टेस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब देखिए, परिणाम को लेकर चिंता आपको करनी ही नहीं, क्योंकि चिंता अगर आप करेंगे तो चिंता करने का ये तो समय है ही नहीं। अभी आपको फोकस करना है एग्जाम पर। चिंता तो बहुत बात की बात है। और देखिए, चिंता को आप कल पर छोड़ दीजिए। इसका सीधा मतलब यह है कि कल कभी आता नहीं है। हर दिन आपका जो रहेगा जिसमें आप जी रहे होंगे वो आज, यानी कि चिंता अगर आपने कल पे छोड़ दी तो चिंता कभी आपके पास नहीं।
मैं ये नहीं कहता हूं कि आपके सामने चुनौतियां नहीं है, संघर्ष नहीं है, लेकिन कोई भी चुनौती या संघर्ष चिंता से दूर नहीं की जा सकती। तो क्यों ही आप अपना समय सोचने में व्यर्थ करेंगे जब उस समय में, उस बचे हुए समय में आप कुछ अच्छा कर सकते हैं। तो आपको इस बात का भी डर लग रहा होगा कि आपके पास जो समय है उसका प्रबंधन नहीं हो पा रहा है, तो इस बात से आपको डरने की जरूरत नहीं। अब समय आपके पास जब कम है तो उसका प्रबंधन करना आसान है। एक साल का समय प्रबंधन करना बल्कि मुश्किल होता है, लेकिन अगर जब पाँच सात दिन, दो चार दिन की बात है तो उतना तो आप बड़ी आसानी से प्रबंधन कर सकते हैं। बस स्ट्रेस में करेंगे प्रबंधन तो वो भी नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मैंने बोला पहले तनाव को दूर कीजिए, फिर टाइम को मैनेज कीजिए। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ बातें आपको करनी है, जैसे कि कुछ सीमित समय बचा है तो अब सब कुछ तो आप नया पढ़ नहीं सकते और नया पढ़ना भी नहीं चाहिए, लेकिन जो आपने पढ़ा है अब उसे उसके सिलेबस के आधार पर एक सरसरी नजर से आप बस देख लें। जैसे आपने कोई शॉर्ट नोट बनाया है तो वो देख लें। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तैयारी को बेहतर समझने के लिए या करने के लिए आपका एक रूटीन सुबह से शाम तक अब तय हो जाना चाहिए। आपको कहीं अनावश्यक समय नहीं देना है, यानी कि कहीं घूमने में समय नहीं देना है, कहीं पार्टी में समय नहीं देना है। इस वक्त परीक्षा के जब कुछ ही दिन बचे हैं तो आपको अपने आप के लिए ही समय देना है। तो जब आप पूरा समय अपने आप के लिए देंगे तो उस सीमित समय में भी आपके पास बहुत ज्यादा समय होगा दिन का। तो वहां पे आप मॉक टेस्ट लगाते रहिए, अभी भी आप लगाते रहिए, परीक्षा के पहले तक लगाते रहिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं। एक दिन पहले आप चाहे तो रुक सकते हैं। मॉक टेस्ट लगाने से आपका रिवीजन अपने आप होता रहेगा। सिलेबस को देखिए, सिलेबस के आधार पर पॉइंट देखिए कि ये पॉइंट पढ़ा है, ये पढ़ा है, ये पढ़ा है। फिर ये एक बार सोचिए कि सिलेबस में ये जो पॉइंट लिखा हुआ है इसके बारे में मुझे क्या क्या याद है। एक बार आप ना सिलेबस को विस्तार देने की कोशिश कीजिए अपने मन में, उससे भी बहुत सारी चीजें क्लियर होती है। और कहीं पे अगर दिमाग रुकता है यार ये वाला पॉइंट समझ में नहीं आया सिलेबस में, तो फिर आप जाइए और एक बार उसको एक नजर में पलट के देखिए, यानी कि आपकी नजर के सामने से हर कुछ गुजर जाएगा आपका जो पढ़ा हुआ है। फिर उसके बाद देखिए, यही आपकी जो कमजोरी है उस पर आप काम करें। यानी कि जैसे मान लीजिए कुछ लोगों को पॉलिटी के आर्टिकल याद नहीं होते, तो एक बार के लिए देख लीजिए कि पॉलिटी के इंपॉर्टेंट आर्टिकल कौन से हैं। कुछ लोगों को पर्यावरण की संधि याद नहीं रहती, कुछ लोगों को बैठकें याद नहीं रहती, कुछ लोगों को कोई फैक्ट याद नहीं रहता, आईयूसीएन के बारे में कुछ लोग भूल जाते हैं। तो छोटे-छोटे जो फैक्ट्स हैं जनगणना के हैं, ये सब चीजें जो हैं आप उस छोटी-छोटी चीजों को फैक्ट को लेकर देख सकते हैं। जैसे कॉन्सेप्ट को लेकर भी देख सकते हैं, कुछ लोग कॉन्सेप्ट भूल जाते हैं, ज्योग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी या कोई भी ऐसा टॉपिक। दिनचर्या अभी आपको अच्छी रखनी है क्योंकि आप 24 घंटे में ज्यादा से ज्यादा समय पढ़ने को देने वाले हैं, तो उस दौरान हो सकता है ज्यादा पढ़ाई भी आपके लिए अपच की स्थिति पैदा कर दे, उतना आप पचा ही ना पाए। तो उसके लिए दिनचर्या में आप जो है भोजन संतुलित रखें, नियमित रखें और पर्याप्त नींद लें। अब परीक्षा जैसे जैसे नजदीक आएगी आप सोना कम कर देंगे, तो वैसा भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप नींद कम लेंगे तो आपका दिमाग उतना बेहतर तरीके से नहीं चलेगा। तो नींद भले आप रात भर पढ़ाई करते हैं तो दिन में पर्याप्त सो लीजिए, दिन भर पढ़ाई करते हैं तो रात में सो लीजिए, लेकिन नींद पूरी लीजिए। 24 घंटे में कुछ घंटों की नींद अगर आप ढंग से ले लेंगे, नींद आप पूरी कर लेंगे, तो भी आपके पास दिन में बहुत सारा समय बचा हुआ है। तो जो कैफीन का सेवन कर रहे हैं या चाय का सेवन कर रहे हैं, उससे देखिए बात बनने वाली है नहीं।
क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा मात्रा में ले लेंगे, एक सीमित मात्रा तक तो ठीक है, वो आपकी मदद करता है, लेकिन एक मात्रा से ज्यादा वो लेने पर हो सकता है कि आप जग तो रहे हैं, आप सो नहीं रहे हैं, लेकिन जगने के बाद वो आउटपुट नहीं मिल रहा है जो मिलना चाहिए। क्योंकि कैफीन आपको एक टाइम के बाद फायदा नहीं पहुंचाएगा। फिर उसके बाद अब बात आती है आगे के लिए कि अंतिम नजर में रिवीजन के लिए क्या देखें। कुछ ही दिन बचे हैं तो अंतिम नजर में क्या देख सकते हैं। जैसे कि बहुत सारी रिपोर्ट्स होती हैं, जैसे कि बहुत सारे इंडेक्स होते हैं, तो आप कुछ प्रमुख जो इंडेक्स हैं, टॉप टेन जो इंडेक्स हैं, बहुत सारे सूचकांक जो आते हैं उसमें देख लीजिए टॉप वन में कौन है, इंडिया किस रैंक पे है, कब से आया, कौन जारी करता है ये इंडेक्स, कौन जारी करता है ये रिपोर्ट। आप जैसे देख सकते हैं कि जनगणना के आंकड़े, आप ये देख सकते हैं फॉरेस्ट रिपोर्ट। तो आप अगर फॉरेस्ट रिपोर्ट भी देख लेते हैं तो उसमें भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो आप देखेंगे तो आपको याद आ जाएगा जो बहुत पहले आपने पढ़ा। जनगणना भी हो गया। इसके अलावा आप देखें तो बजट के जो मेजर पॉइंट्स, एक बार एक नजर में वो भी देख सकते हैं। तो मेजर पॉइंट तो एक बार देख लेंगे तो बहुत सारी बातें उस पॉइंट्स को देखने के बाद आ जाएंगी, बिहार को लेकर के भी और केंद्र को लेकर भी। तो छोटी छोटी चीजें ये जो हैं जो आप देख सकते हैं, जैसे मैंने आपका संविधान के भाग, संविधान के आप अनुसूचियां, बहुत छोटी छोटी जो अभी चर्चा में थी, तो वो जो आपने पढ़ा हुआ है उसी में से आप पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो ये छूट जाते हैं आप, तो इसको एक बार देख लें, वो आपके लिए बेहतर रहेगा। उसके बाद आपको हमने पीसीएस परीक्षण के बारे में बताया था। दृष्टि की वेबसाइट पर अगर आप जाएंगे तो बहुत सारे पीसीएस एग्जाम्स के लिए मॉक टेस्ट की व्यवस्था है, तो आप इस व्यवस्था का लाभ उठा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए करना होगा आपको दृष्टि आईएएस के प्लेटफॉर्म पे आना होगा, वेबसाइट पे आना होगा। अब बात आती है कि परीक्षा के दिन क्या करें। तो देखिए, परीक्षा के दिन भी आपको बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना है। जैसे कि आपको परीक्षा हॉल में परीक्षा के पहले ही पहुंच जाना है, ज्यादा देर नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप ज्यादा देर करेंगे, ट्रैफिक में अगर आप फंस गए तो हो सकता है परीक्षा हॉल तक पहुंच ही ना पाए, परीक्षा हॉल के गेट बंद हो जाए। साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि जितनी भी जरूरी चीजें हैं वो आप साथ में लेके जरूर जाएं, क्योंकि एडमिट कार्ड आपके पास जब आएगा तो उसमें बहुत सारी चीजें रहेंगी जो प्रतिबंधित रहेंगी, तो अनावश्यक को अपने साथ लेके ना जाएं। जो ले जा सकते हैं सिर्फ उतना ही लेके जाएं जो आवश्यक है। हल्का नाश्ता जरूर करें, खाली पेट बिल्कुल ना रहें। अगर आप हल्का नाश्ता करेंगे तो आपका दिमाग भी और बेहतर तरीके से काम करेगा ही। और सोच को देखिए सकारात्मक रखें। ये सारा प्रयास आपसे बात करने का वो यही है कि अगर आप नकारात्मक रहेंगे तो उसका एक परसेंट भी फायदा नहीं मिलेगा। अब जिस चीज का फायदा नहीं मिलेगा वो आपको करना क्यों है, ये बात भी तो ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पे कुछ बातें और भी चीजें हैं कि परीक्षा के दौरान क्या करें। देखिए, परीक्षा के दौरान क्या करें में ना कुछ बातें हमें पहले से जानना जरूरी है। जैसे कि हमें ये ध्यान रखना होगा कि कट ऑफ कितना जाता है, हमें इस बात को ध्यान रखना होगा कि हमें कितने सवाल सही करने चाहिए। इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि कौन-कौन से सेक्शन हैं जहां से ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं, तो उन सेक्शन को पहले देख लें, ये सेक्शन छूटने ना पाए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इतिहास।
इसके अलावा आप देख सकते हैं करंट अफेयर, इसके अलावा आप देख सकते हैं जो बिहार का स्टेट स्पेशल जो जानकारी है, इसके अलावा आप देख सकते हैं विज्ञान। ये वो चार सेक्शन है जहां से लगभग आप मिला दें तो सौ सवाल के आसपास तक पहुंच जाएगा, डेढ़ सौ में से, जो कि बड़ा संख्या आपके सामने है। लेकिन फिर भी मैं आपसे ये कहूंगा कि परीक्षा हॉल में आप आपने साल भर में इन पे ज्यादा फोकस किया होगा, लेकिन जब आप परीक्षा हॉल में हो तो आप ये देखिए कि जो सवाल आपसे पहले आता है आप पहले उसको अटेम्प्ट करिए। आप टॉपिक के हिसाब से मत करिए, आप एक तरफ से शुरू कर दीजिए और आप ये मत देखिए कि पहले पेज से शुरू करना है, आप कहीं से भी एक तरफ से शुरू कर दीजिए जहां से आपको दिखाई दे। हो सकता है शुरू के प्रश्न आपसे ना बन रहे हो तो वहां मत रुकिए, वहां इंतजार मत करिए कि इसका गेस करने के लिए आप वेट करें, आप आगे बढ़ जाइए, जहां से सवाल आता है वहां से करना शुरू कीजिए, बस शुरू कर दीजिए। और जो जो सवाल बनता जाए पहले उसको एक तरफ से करते जाइए, जिस भी सेक्शन का हो। मैं ये क्यों कह रहा हूं, अगर हो सकता है आपको किसी खास विषय में बहुत ज्यादा पकड़ है तो आप उस पर आ जाइए कि मुझे पहले इतिहास ही कर लेना है, इससे एक कॉन्फिडेंस अलग आता है। तो दोनों तरीके हैं, पहले या तो ये है कि आपसे जो जो सवाल आ रहा है आप उसको करते चलिए, आगे बढ़ते चलिए, या तो दूसरा तरीका ये है कि जो विषय आपका बेहतर है और आपको लगता है कि अगर मैं पहले इन पे सारे सवालों पे सही जवाब दे दूंगा तो एक कॉन्फिडेंस मिलेगा मुझे, तो ये तरीका भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों आपके ऊपर रहने वाले। इसके अलावा जो मैंने आपसे क्या कहा, कट ऑफ आपको देखना होगा। तो देखिए लगभग नब्बे प्रतिशत कट ऑफ, सॉरी नब्बे नहीं साठ प्रतिशत का कट ऑफ बनेगा। साठ प्रतिशत से कट ऑफ थोड़ा सा ज्यादा रह सकता है या शायद थोड़ा सा कम हो, तो हम ज्यादा लेके चलते हैं। साठ प्रतिशत का मतलब क्या हो गया कि नब्बे सवाल, नब्बे सवाल तो आपको कम से कम सही करने हैं। पिछली बार का कट ऑफ देखें इक्यानवे के आसपास, उसके पहले भी नब्बे के आसपास, तो ज्यादातर स्थिति में हम देखें तो हमें समझ में आता है कि नब्बे के आसपास हमें देखने को मिलता है, इससे ज्यादा भी गया है, इससे कम भी गया है। लेकिन अगर आपको एक आइडियल सिचुएशन रखनी है तो आप नब्बे के पास मत मान के चलिए, आप पंचानवे सवाल सोचिए कि माइनस मार्किंग के साथ भी सही रहेंगे। और मैंने शुरू में आपसे क्यों कहा था कि आप सारे सही सवाल पहले करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आप गलत करने में आ गए पहले या गेस करने पे आ गए शुरुआत में ही, तो वहां पे फिर आपको लगेगा कि ये सवाल मैंने मुझसे बना नहीं, मैंने तो गेस कर दिया, फिर आपकी जो हिम्मत है वो टूटने लगेगी, तो वो नहीं होना चाहिए। तो आपको पंचानवे सवाल सही करने हैं, मतलब पंचानवे सवाल आपके तब सही होने चाहिए जब आप गलत सवालों से जो नंबर कटेंगे माइनस मार्किंग के, वो आप हटा देते हैं। तो ये टारगेट आप मिनिमम सेट करके रखें, हंड्रेड तक पहुंचते हैं तो ये बहुत अच्छा है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि कट ऑफ आपको 95 से 100 तक सही सवालों तक पहुंचना ही का एक लक्ष्य रखना चाहिए। कोई निश्चित कट ऑफ तो देखिए मैं आपको नहीं बता सकता हूं, परीक्षा के पहले पेपर कैसा आता है, कितना, अगर बहुत टफ ही आ जाएगा तो ये नब्बे से जा पीछे जा सकता है। लेकिन प्रयास कीजिए कि एक सामान्य स्थिति यही है कि हमें पंचानवे से सौ के आसपास रहना है, वो पेपर देख के भी आपको पता चल जाएगा। फिर उसके बाद अब अकेले रहें लेकिन अकेलेपन में नहीं, ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है। ये परीक्षा वाले दिन की बात नहीं है, परीक्षा के एक दो दिन पहले की बात, अभी की बात भी हम कह सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे विद्यार्थी क्या करते हैं कि अकेले में ही पढ़ रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, जो भी है, तो ऐसे में वो अकेलेपन के शिकार हो जाते हैं, वो किसी से बात ही नहीं कर रहे हैं। मैं ये नहीं कहता हूं कि लगातार बात करनी है, लंबी बात, लेकिन अगर आप बहुत सारे टॉपर्स से बात करें, उनसे पूछें, जानकारी लें, तो बहुत सारे विद्यार्थी ये बताएंगे वो भले अकेले थे, अकेले पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन अकेलेपन में नहीं थे। भले वो दिन भर में एक मिनट के लिए ही सही, दो मिनट के लिए सही, अपने परिवार के लोगों से, अपने खास दोस्तों से दो मिनट की बात कर लेते थे, अपने मन की बात उनसे शेयर कर देते थे। तो आप कभी भी अपने लोगों से जो आपके अपने हैं, जो आपको अपना मानते हैं, उनसे अपने मन की बात शेयर करेंगे, अपने मन का डर शेयर करेंगे, अपनी मन की बेचैनी शेयर करेंगे, तो वो हमेशा उसको घटाने का ही काम करेंगे, बढ़ाने का नहीं। तो आप शेयर कर सकते हैं, अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं उन लोगों के सामने जिन्हें आप पर भरोसा है और जिन पर आपको भरोसा है, जो आपके अपने हैं। तो ऐसे में एक मिनट की बात हो गई, दिन भर तो आप अकेले थे ही, लेकिन आप अकेलेपन में नहीं रहेंगे, आपको रहेगा कि हाँ कोई है मेरे साथ। और ये अपने आप में संबल देता है। संबल एक बहुत ही खूबसूरत शब्द है, संबल ही हमें बहुत कुछ करवाने की हिम्मत देता है। तो चलिए, ये बात तो थी, आप समझ गए होंगे जो मैं कहना चाह रहा था। अब आगे जब आप बढ़ेंगे धीरे धीरे तैयारी के क्रम में, तो फिर प्रीलिम्स के बाद मेंस की भी तैयारी करनी होगी। तो मेंस के लिए दृष्टि प्लेटफॉर्म पर आपके लिए ऑनलाइन कोर्स है, हिंदी मीडियम में भी है, इंग्लिश मीडियम में भी है, आप जिस तरह से चाहें। तो प्रीलिम्स के बाद ज़्यादा समय लेना नहीं है, आपको जल्दी से जल्दी मेंस की तैयारी शुरू करनी है, ये बात भी ध्यान रखिए। ऐसे नहीं कि आपने प्रीलिम्स का पेपर दिया और उसके बाद फिर छुट्टी मनाने चले गए, कोई छुट्टी नहीं बनानी है, तुरंत मेंस की तैयारी में जुट जाना है। रिजल्ट के बारे में बहुत परवाह नहीं करनी है। मेंस की तैयारी करना इसलिए जरूरी है क्योंकि रिजल्ट आने में बहुत लंबा समय लगेगा और ये पढ़ाई आपकी व्यर्थ नहीं जाएगी, ये बात आप भी समझते हैं, ये काम आएगा। और उसके बाद अब बात आती है दृष्टि लर्निंग ऐप में, ये तो आपको जानकारी मिल ही जाएगी। आगे बढ़ें, नोएडा सेंटर की बात मैंने कही थी कि नोएडा सेंटर में आप देखें तो अभी हाल ही में इसकी शुरुआत हुई है और जो मुखर्जी नगर वाली क्लासेस हैं अब कहाँ होंगी, नोएडा में होंगी, सेक्टर पंद्रह में होंगी। यानी कि अब वह यूपीएससी का हब जो पहले मुखर्जी नगर हुआ करता था, नोएडा सेक्टर पंद्रह होगा। तो जो विद्यार्थी आपकी जानकारी में है, जो आगे चल के तैयारी करने के लिए दिल्ली आना चाहते हैं, तो उन्हें मुखर्जी नगर आने की जरूरत नहीं है, वो नोएडा में आ सकते हैं। और जीएस फाउंडेशन का जो पहला बैच है यहाँ पर शुरू हो रहा है हिंदी माध्यम का नौ दिसंबर से दोपहर को तीन बजे, तो इसको देख सकते हैं आप। जानकारी जिन्हें देना जरूरी समझे उसे भी दे सकते हैं। इंग्लिश मीडियम का भी बारह दिसंबर से शाम को छह बजे, और उसके लिए अतिरिक्त जानकारी चाहिए तो ये नंबर तो है। ये अतिरिक्त जानकारी मैं इसलिए दे रहा हूँ जिससे पता रहे आपको कि नई शाखा में बैच शुरू हो चुका है मुखर्जी नगर वाली क्लास।
तो अब बात आती है आपके इन तनावों के बारे में जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, आपके उस टिप्स के बारे में जो जानना या ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। आप सबको ये सारी बातें पता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम उसी बेचैनी में इन पता हुई बातों को भी ध्यान नहीं देते। कई लोग ऐसे हैं दुनिया में, सबको अच्छी बातें पता है, सबको सही बातें पता है, लेकिन वो कहते हैं ना कि उस वक्त मेरी मती मारी गई थी, मुझे ध्यान नहीं आया। तो ध्यान दिलाने वाला कोई तो होना चाहिए। तो हम हमेशा आपके साथ हैं और बहुत सारी शुभकामनाएं हैं, दिल से शुभकामनाएं हैं कि आप अपनी तैयारी के माध्यम से अपने जीवन में जो प्राप्त करना चाहते हैं वो प्राप्त करें। जल्द ही मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए स्वस्थ मस्त पढ़ते रहें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।